गिंती की पुस्तक अध्याय 35, लेवियों के नगरों की और शरन नगरों की विधी फिर यहवा ने मुवात के अराबा में यरिहों के पास की यरदन नदी के तक्ट पर मुसा से कहा इस्राइलियों को आग्या दे कि तुम अपने अपने निजभाग की भूमे में से लेवियों को रहने के लिए नगर देना और नगरों के चारो और की चराया भी उनको देना। नगर तो उनके रहने के लिए और चराया उनके गायबेल, भेडबकरी, आदि उनके सब पश्चूं के लिए होंगी। और नगरों की चराया जिन्हें तुम लेवियों को दोगे, वह एक-एक नगर की शहरपना से बाहर चारो और एक-एक हजार हाथ तक की हो। और नगर के बाहर पुर्व, दक्खिन, पश्चिम और उत्तरलंग दो-दो हजार हाथ इस रीति से नापना कि नगर बीचो बीच लेवियों के एक-एक नगर की चराय इतनी ही भूमी की हो। और जो नगर तुम लेवियों को दो, उनमें से चह शरन नगर हो, जिन्हें तुमको खुनी के भागने के लिए ठैराना होगा, और उनसे अधिक 42 नगर और भी देना। जितने नगर तुम लेवियों को दोगे, वे सब 48 हो, और उनके साथ चराया देना, और जो नगर तुम इसराइलियों की निजब हुई में सेदो, वे जितने बहुत नगर हो, उनसे बहुत और जितने थोड़े नगर हो, उनसे थोड़े लेकर देना, सब अपने अपने नगरों में से लेवियों को अपने ही अपने भाग के अनुसार दे, फिर यहवा ने मूसा से कहा, इसराइलियों से कहा, कि जब तुम यरदन पार होकर कनान देश में पहुचो, तब ऐसे नगर ठहराना, जो तुम्हारे लिए शरन नगर हो, कि जो कोई किसी भूल से मार के खुनी ठहरा हो, तो वह वहा भाग जाए, वे नगर तुम्हारे निमित्त पल्टा लेने वाले से शरन लेने के काम आएंगे, कि जब तक खुनी नयाई के लिए मंडली के सामने खड़ा न हो, तब तक वह न मार डाला जाए, और शरन के जो नगर तुम दोग वे चह हो, तीन नगर तो यर्दन के इस पार और तीन कनान देश में देना, शरन नगर इतने ही रहे, ये चहो नगर इस्राइलियों के और उनके बीच रहने वाले परदेशियों के लिए भी शरन स्तान ठहरे, कि जो कोई किसी को भूल से मार डाले, वह वही भाग जाए, प और वह खुनी अवश्य मार डाला जाए, और यदि कोई ऐसा पत्थर हाथ से लेकर, जिससे कोई मर सकता है, किसी को मारे, और वह भी खुनी ठहरेगा, और वह खुनी अवश्य मार डाला जाए, वा, कोई हाथ में ऐसी लकडी लेकर, जिससे कोई मर सकता है, किसी को मारे, और वह मर जाए तो वह भी खुनी ठहरेगा और वह खुनी अवश्य मार डाला जाए लोहु का पल्टा लेने वाला आप ही उस खुनी को मार डाले जब भी वह मिले तब ही वह उसे मार डाले और यदि कोई किसी को बैर से ढखेल दे वा घात लगा कर कुछ उस पर ऐसे फेक दे कि वह मर जाए वा शत्रुता से उसको अपने हाथ से ऐसा मारे कि वह मर जाए तो जिसने मारा हो वह अवश्य मार डाला जाए वह खूनी ठेरेगा। कुछ फेक दे वा ऐसा कोई पत्थर लेकर जिससे कोई मर सकता है दूसरे को बिना देखे उस पर फेक दे और जब वह मर जाए परंतु वह न उसका शत्रु हो और न उसकी हानी का खोजी रहा हो तो मंडली मारने वाले और लोहु के पल्टा लेने वाले के बीच इस नियमों के नियाय करे और मंडली उस खोणी को लोहु के पल्टा लेने वाले के हाथ से बचा कर उस शरन नगर में जहां वह पहले भाग गया हो लवटा दे और जब तक पवित्र तेल से अभिशे किया हुआ महायाजक न मर जाए तब तक वह वही रहे परंतु यदि वह खोणी उस शर बाहर निकल कर और कहीं जाए और लोहु का पल्टा लेने वाला उसको शरन नगर के सीवान के बाहर कहीं पाकर मार डाले तो वह लोहु भाने का दोशी न ठहरे क्योंकि खोणी को महायाजक की मुत्युतक शरन नगर में रहना चाहिए और महायाजक के मरने के पश्चात वह अपनी निजभूमी को लौट सकेगा। तुम्हारी पीडी-पीडी में तुम्हारे सब रहने के स्थानों में न्याय की यह विधी होगी। और जो कोई किसी मनुष को मार डाले, वह साक्षियों के कहने पर मार डाला जाए। परंतु एक ही साक्षि की साक्षि से कोई न मार डाला जाए। और जो खुनी प्रांदंड के योग्य ठहरे, उससे प्रांदंड के बदले में जुर्माना न लेना, वह अवश्य मार डाला जाए। और जो किसी शरन नगर में भागा हो, उसके लिए भी इस मतलब से जुर्माना न लेना, कि वह याजक के मरने से पहले फिर अपने देश में रहने को लटने पाए। इसलिए जिस देश में तुम रहोगे, उसको अशुद्ध न करना, खुन से तो देश अशुद्ध हो जाता है, और जिस देश में जब खुन किया जाए, तब केवल खुनी के लुहू बहाने ही से उस देश का प्रायश्चित्त हो सकता है, जिस देश में तुम निवास उसके बीच में मैं रहूंगा, उसको अशुद्ध न करना, मैं यहोवा तो इस्राइलियों के बीच रहता हूँ